तो एपिसोड की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि एरिक और मिकेल के बाद यासिन भी गायब हो चुका है। फिर हम देखते हैं कि चार्लेट एलिजाबेथ को यासिन के गायब होने की खबर बताती है और उससे पूछती है कि अगर उसे कुछ पता है तो वो बताए। फिर चार्लेट एलिजाबेथ से नोआ के बारे में पूछती है कि वो कैसा दिखता है, तो एलिजाबेथ बताती है कि वो उसके डैड के जितना लंबा था, उसने टोपी पहन रखी थी और उसकी आंखें ब्लू थी। फिर चार्लेट उसे कहती है कि वो किसी को उसके पास भेजेगी और उसे उस इंसान को नोआ का पूरा चेहरा बताना होगा। फिर चार्लेट वहां से जाने लगती है और पीटर उसे रोककर कहता है, तुम्हें अपनी आठ साल की बेटी से इस तरीके से बात नहीं करनी चाहिए। तो चार्लेट पीटर से पूछती है कि वो उस रात को कहाँ था जब मिकेल गायब हुआ था। तो पीटर कहता है, मैं अपने ऑफिस में ही था रात ग्यारह बजे तक। तो चार्लेट उसे उसकी कार की फोटो दिखाती है और कहती है, मुझे पता है कि तुम अपने ऑफिस में नहीं थे और अगर तुम्हारा एरिक, मिकेल या याशिन के गायब होने में कोई भी हाथ है तो मुझे अभी बता दो। तो पीटर उसे पागल कहकर वहां से चला जाता है। फिर हम मिकेल को देखते हैं और वो वापस हॉस्पिटल में आ चुका है और इनस उसके पास आती है और उससे उसके बारे में बात करने की और उसके साथ क्या हुआ ये पता लगाने की कोशिश करती है, लेकिन मिकेल कुछ भी नहीं कहता। फिर हम बार्टोस को देखते हैं और वो मार्था को कॉल लगा रहा होता है, लेकिन मार्था उसका कॉल नहीं उठा रही होती। फिर हम देखते हैं कि बार्टोस को जो फोन मिला था एरिक के ड्रग पैकेट में से, उस फोन में सिर्फ एक ही अटेम्प्ट बचा होता है उसे खोलने के लिए और फिर उस फोन पर किसी अननोन नंबर से कॉल आने लगता है और बार्टोस वो कॉल उठा लेता है और वो कॉल होता है नोआ का। फिर हम देखते हैं कि हाना उल्रिक के घर आती है और कैथरीना को खाना देती है जो वो उनके लिए लाई होती है। फिर वो कैथरीना से मैग्नस और मार्था के बारे में पूछती है कि वो कैसे हैं और फिर उल्रिक के बारे में। फिर वहां पर उल्रिक आ जाता है और हाना को अपने घर पर देखकर हैरान हो जाता है और उससे पूछता है कि वो यहाँ क्या कर रही है। तो कैथरीना बताती है कि वो हमारे लिए खाना लेकर आई है। फिर उल्रिक पुलिस स्टेशन जाने लगता है तो हाना उल्रिक को उसे भी ड्रॉप करने के लिए कहती है क्योंकि बाहर बारिश आ रही होती है। फिर हम उसे अनजान इंसान को देखते हैं और वो रेजिना के पास आकर उसे एक बॉक्स को शाम तक डिलीवर करने को कहता है क्योंकि उस बॉक्स का डिलीवर होना बहुत इंपॉर्टेंट है और वो अनजान इंसान कुछ दिनों के लिए कहीं जा रहा होता है और हम देखते हैं कि वो बॉक्स होता है जोनस के लिए। फिर हम जोनस और बार्टोस को देखते हैं और बार्टोस जोनस को बताता है कि वो एरिक के डीलर के साथ कांटेक्ट में है और वो आज रात को उससे मिलने जाने वाला है। एक्चुअली बार्टोस यहाँ पर नोआ की बात कर रहा होता है और वो जोनस को भी उसके साथ आने के लिए कहता है और जोनस भी तैयार हो जाता है। फिर हम मिकेल को देखते हैं जो अभी भी 1986 में ही है और नोवा उससे मिलने आता है और नोवा बताता है कि वो क्रिस्टोफर चर्च का एक पुजारी है।
और उसे इनस ने बुलाया है और मिकेल से पूछता है, क्या तुम भगवान पर भरोसा करते हो? तो मिकेल बोलता है, नहीं। तो नोआ पूछता है, फिर इस दुनिया को किसने बनाया? तो मिकेल कहता है, दुनिया बिग बैंग की वजह से बनी थी 13.8 बिलियन ईयर पहले। तो नोआ बोलता है, फिर बिग बैंग के पहले क्या था? बिना किसी चीज के तो कोई चीज नहीं बन सकती, शायद बिग बैंग भगवान ने ही किया हो। तो मिकेल कहता है, मेरे डैड कहते हैं कि रिलीजन वगैरह सब धोखा है। तो नोआ कहता है, लगता है तुम्हारे डैड को कुछ ज्यादा ही पता है, लेकिन उन्हें सब नहीं पता। भगवान के पास सभी के लिए प्लान है, तुम्हारे लिए भी। फिर हम देखते हैं कि उलरिक हाना से ब्रेकअप कर लेता है और उसे अकेला छोड़ने के लिए कहता है और हाना उससे बोलती है कि इस सब की कीमत उसे चुकानी पड़ेगी। फिर हमें 1986 का सीन दिखाया जाता है जहां पर उलरिक और हाना स्कूल में बात कर रहे होते हैं और उलरिक कैथरीना को देखकर हाना को वहीं छोड़कर कैथरीना के पास चला जाता है और उससे बातें करने लगता है और वो दोनों रिलेशनशिप में होते हैं। फिर हम देखते हैं कि इनस एक लेडी से बात कर रही होती है जो कि चाइल्ड प्रोटेक्टिव सर्विसेज से होती है और वो इनस को बताती है कि वो मिकेल के पेरेंट्स को जल्दी से जल्दी ढूंढने की कोशिश करेंगे और जब तक उसे वो चिल्ड्रंस होम में रखेंगे। तो इनस पूछती है, क्या वो कुछ दिन और हॉस्पिटल में नहीं रह सकता? तो वो लेडी कहती है, नहीं, लेकिन आप फिक्र मत कीजिए, वहां पर उसका अच्छे से ध्यान रखा जाएगा। और वो लेडी ये बताकर चली जाती है कि वो वेडनेसडे को मिकेल को लेने आएंगे। फिर हम उलरिक को देखते हैं और वो चार्लेट से कह रहा होता है कि 33 साल पहले जब मेरा भाई गायब हुआ था तो पुलिस वालों ने बिल्कुल भी ढंग का काम नहीं किया था और बहुत सारी गलतियां की थी और इसीलिए मैं पुलिस ऑफिसर बना कि मैं सारा काम अच्छे से कर सकूं, लेकिन मेरा बेटा गायब हो गया और मैं कुछ भी नहीं कर पा रहा। तो चार्लेट उलरिक से पूछती है, क्या तुमने कभी 33 इयर्स की साइकिल के बारे में सुना है? हमारे कैलेंडर्स गलत हैं, एक साल में 365 दिन नहीं होते, लेकिन हर 33 ईयर में सब कुछ वैसा ही होता है जैसा पहले था। स्टार्स, प्लेनेट और पूरा यूनिवर्स एक ही सेम जगह पर आ जाता है जिसे लूनर सोलर साइकिल कहते हैं। और चार्लेट आगे बताती है कि जब मैं बच्ची थी तो मुझे लगता था विंडन में कुछ तो गलत है और वही मुझे अब भी लग रहा है, सब कुछ पहले जैसा हो रहा है, जैसा कि बहुत बड़ा डेजा वू। फिर हम देखते हैं कि वो अनजान इंसान जोनस के पास आता है जो अपने डैड की कब्र के पास बैठा होता है और जोनस से कहता है कि वो उसके डैड को जानता था और जोनस से कहता है कि उसके डैड ने उसकी जान बचाई थी, लेकिन उसे ये बात बाद में समझ में आई और थोड़ी और बात करके वो वहां से चला जाता है। फिर हम देखते हैं 1986 में हाना और उसके डैड सेबास्टियन को, जो कि ड्राई क्लीनिंग का काम करते हैं और वो अभी हॉस्पिटल में आए होते हैं और हाना वहां पर मिकेल से मिलती है और उनकी थोड़ी बातचीत होती है और मिकेल हाना को एक मैजिक ट्रिक करके दिखाता है। वो एक हाथ में एक बोतल का ढक्कन लेता है और दूसरे हाथ से बाहर निकालता है और हाना को बताता है कि वो फ्यूचर से आया है। फिर हम कैथरीना और उलरिक को देखते हैं जो कि प्यार मोहब्बत के मोड में होते हैं और हाना उन्हें खिड़की से देख लेती है। फिर हम देखते हैं कि वो अनजान इंसान गुफा में चला जाता है और मार्था एक शो कर रही होती है और जोनस भी उसे बैठ कर देख रहा होता है और बार्टोस जोनस को कॉल करता है एरिक के ड्रग डीलर से मिलने जाने के लिए, लेकिन जोनस उसका कॉल कट कर देता है। तो बार्टोस अकेले ही एरिक के ड्रग डीलर के पास चला जाता है जो कि नोआ है।
और नोआ बार्टोस को अपने साथ कार में लेकर कहीं चला जाता है और हम देखते हैं कि चार्लेट ने भी नोआ का स्केच बनवा लिया होता है। फिर हम देखते हैं कि हाना अपने डैड को बताती है कि उसने उल्रिक को कैथरीना के साथ जोर जबरदस्ती करते हुए देखा, तो उसके डैड उसे पुलिस स्टेशन लेकर जाते हैं और वो इगोन को ये सब बातें बता देती है। तो इगोन उससे पूछता है क्या कैथरीना ने उसे रोकने की कोशिश की, तो हाना बोलती है की थी, लेकिन उल्रिक उसके ऊपर था और बताती है कि उन दोनों ने उसे नहीं देखा। फिर इगोन उल्रिक को गिरफ्तार कर लेता है और हम देखते हैं कि नोआ बार्टोस को कार से वापस छोड़कर चला जाता है। फिर जोनस अपने रूम में वो बॉक्स खोलता है जो उसे अनजान इंसान ने भिजवाया था और उसमें उसे एक लाइट मिलती है और एक किसी तरीके की मशीन मिलती है कोई चीज़ नापने की, और वो लेटर मिलता है जो जोनस के डैड माइकल छोड़कर गए थे और उसमें लिखा होता है कि जोनस, मैं सब सच तुम्हें पहले ही बताना चाहता था, लेकिन जब तुम समझ जाओगे कि सब कुछ एक दूसरे से कनेक्टेड है तो तुम मेरे फैसले को भी समझोगे। 4 नवंबर 2019 को मैंने टाइम ट्रेवल किया और मैं पहुंच गया 1986 में और मैं वहीं रहने लगा और वक्त के साथ मैं मिकेल से माइकल बन गया। और जब तुम ये खत पढ़ रहे होंगे तो मैं जा चुका होऊंगा, मिकेल की तरह भी और माइकल की तरह भी। मुझे आशा है कि तुम मुझे माफ़ कर दोगे। तुम्हारा मिकेल, माइकल। तो यहाँ पर हमें ये पता चला कि मिकेल जो था वो पास्ट में गया और उसने अपना नाम माइकल रख लिया और वहीं रहने लगा और जोनस उसी मिकेल का बेटा है जो उसके साथ भागते भागते गायब हो गया था और फिर वो पास्ट में जाकर माइकल बन गया। फिर हम देखते हैं कि वो अनजान इंसान एच जी टनहाउस के पास आता है और उससे कहता है कि उसे टाइम के बारे में बात करनी है। और हमने देखा था कि एच जी टनहाउस ने जो मशीन बनाई थी वही मशीन उस अनजान इंसान के पास भी थी। और यहीं पर ये एपिसोड खत्म हो जाता है। तो आपको ये एपिसोड कैसा लगा, और अगर वीडियो अच्छी लगी तो यार एक लाइक तो बनता है, और यहाँ तक आए हो तो चैनल भी सब्सक्राइब कर ही दो यार, मैं आपके लिए ऐसे वीडियोस लाते रहूँगा। तो चलिए मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.